आज varnika special पर मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक और तिल की बहुत ही टेस्टी सी मिठाई की रेसिपी, जो कि घर पर रखे हुए सामान से बनकर तैयार हो जाती है और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो आप जब आप इसे घर पर बनाएंगे तो आप खुद जानेंगे कि बर्फ़ी कितनी टेस्टी है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए हुए हम इस रेसिपी को देख लेते हैं। तिल की बढ़िया टेस्टी सी मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे ले लिया है कढ़ाई में डेढ़ कटोरी तिल। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी वाइट वाले और आधी कटोरी यहाँ पर ब्राउन वाले तिल लिए हैं। आप चाहें तो कोई एक भी ले सकते हैं या दोनों को मिक्स करके ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कटोरी तिल लिए हैं और इन्हें हम मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तो जब तक भूनना है जब तक कि इनमें चटकने की आवाज़ ना आने लगे और जो तिल है ना जब हमारे भुन जाते हैं ना तो ये फूल भी जाते हैं। तो ये देखिए बढ़िया से चटकने की आवाज़ आ रही है। तो जो हमारे तिल हैं अच्छे से भुंज गए हैं और अब हम कर देंगे गैस को बंद, नहीं तो ये ज़्यादा जल जाएंगे फिर। और वापस से ले लिए वही कढ़ाई और इसमें ले लिए मैंने आधी कटोरी से थोड़ी से ज़्यादा कच्ची मूंगफली के दाने और इन्हें भी हम मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से भूंज लेंगे। तो इन्हें हम बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है जिससे कि इनकी छिक्कल निकल जाए, बस इतना ही इन्हें हम भूंजेंगे। और अब हम कर देंगे गैस को बंद। और ये जो मूंगफली के दाने हैं इनको एक प्लेट पर हम निकाल लेते हैं जिससे कि ये ठंडे हो जाएंगे। फिर इनकी हम छिक्कल निकाल कर अलग कर देंगे और तब तक ये ठंडे होने के लिए छोड़ देते हैं। और अब यहाँ पे जब तक जो हमारे तिल हैं वो भी ठंडे हो गए हैं और अब हम इन्हें कर लेते हैं ग्राइंड। तो यहाँ ले लिया है जार और जार में डालेंगे ये जो हमारी भुंजी हुई तिल है ना इनको डाल देंगे। तो हमें इन्हें बिल्कुल फाइन नहीं पीसना है एकदम, और इसे हम थोड़ा सा दरदरा सा पीसेंगे जिससे कि इसमें कुछ साबुत तिल भी रहे। तो ये देखिए ये पिस गई है। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये बिल्कुल फाइन नहीं पिसी है, कुछ तिल इसमें साबुत से भी है, थोड़ी दरदरी सी है। तो बस इस तरीके से हम इसे पीसना है। और अब जो मूंगफली के दाने हैं उनको भी हम जार में डालकर पीस लेते हैं। तो जो मूंगफली के दाने हैं उन्हें हम बिल्कुल बारीक पीसेंगे, एकदम फाइन। तो देखिए ये जो मूंगफली के दाने हैं उनको भी हमने बढ़िया सा पीस लिया है, पाउडर बन गया है अच्छे से। और अब हम क्या करेंगे कि जो थाली है उसे भी हम ग्रीस कर लेते हैं घी के साथ, क्योंकि जब इसमें हम बर्फ़ी जमाएंगे तो हमारी बर्फ़ी बड़ी आसानी से निकल आए, इसलिए हम इसमें घी लगा देते हैं। तो जो हमने थाली है उसे भी अच्छे से ग्रीस कर लिया है। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने कढ़ाई और इसमें डाल दिया है एक चम्मच देसी घी। तो देसी घी जब मेल्ट हो जाएगा फिर इसमें हम डालेंगे भुंजी और पिसी हुई जो तिल थी ना उसको डाल देंगे और साथ ही इसमें हम मिक्स कर देंगे जो पिसी हुई मूंगफली थी उसको भी मिला देते हैं और इन्हें हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। वैसे तो ये मूंगफली और तिल हमने पहले से रोस्ट कर रखे हैं, पर हमें इसे घी में थोड़ा सा भूनना है, सिर्फ एक या दो मिनट के लिए।
और अब हम इसमें मिलाएँगे मिल्क पाउडर। तो मैंने यहाँ पे ले लिए है ये मिल्क पाउडर के पैकेट, जो दस दस रुपए के मार्केट में किसी भी ग्रॉसरी शॉप में मिल जाते हैं। तो यहाँ पे दो पैकेट मिल्क पाउडर ले लिया है तो दो पैकेट मिल्क पाउडर इसमें हम मिक्स कर देंगे। तो इससे मिल्क पाउडर से क्या है ना कि जो बर्फ़ी का टेस्ट है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि ना तो हम इसमें मावा मिला रहे हैं ना दूध मिला रहे हैं। तो जो मिल्क पाउडर है ना वो हमारे मावा का काम करेगा और मिल्क पाउडर को भी हम इसमें मिक्स कर देते हैं। तो इसे भी हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे जिससे कि जो मूंगफली, मिल्क पाउडर और तिल है ना अच्छे से एक दूसरे से मिक्स हो जाए। और अब हम क्या करेंगे कि इसमें मिलाएँगे कुछ फ्लेवर। तो फ्लेवर देने के लिए वही इलायची पाउडर, तो यहाँ पर इलायची का फ्लेवर देंगे तो तो यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर। और इलायची का पाउडर डालने के बाद इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए जो इलायची का पाउडर है वो भी अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम कर देंगे गैस को बंद। और अब हम क्या करेंगे कि बना लेते हैं चाशनी। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए है डेढ़ कटोरी चीनी और इसमें हम मिक्स करेंगे डेढ़ कटोरी पानी। तो जितनी चीनी लेनी है उतना ही यहाँ पर पानी लेना है हम। यहाँ पर हमें कोई चाशनी एक तार या दो तार की नहीं बनानी है। सिंपली जो चीनी है पानी में अच्छे से घुल जाए और इसके बाद थोड़ी सी और मतलब एक उबाल आ जाए। पहले ये देखिए जो चीनी है पानी में अच्छे से घुल गई है और ये देखिए एकदम चिपचिपी सी हो रही है, मतलब कोई तार नहीं बन रहा है, बस इतना ही हमें चाहिए है। और अब हम क्या करेंगे, जो हमने तेल और मिल्क पाउडर मूंगफली का मिक्सचर बना के रखा है उसको हम इसमें मिला देंगे। तो अभी जब ये चाशनी के साथ पके ना पकेगा तो धीरे धीरे गाढ़ा हो जाएगा। तो अभी आपको एकदम पतला सा लग रहा होगा और इसे हम मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा इस तरीके से लगातार चलाते हुए पकाएँगे तो ये धीरे धीरे गाढ़ा होता जाएगा। तो देखिए ये पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है और थोड़ा सा इसे हम और पकाएँगे तब तक जब तक ये कढ़ाई न छोड़ने लगे। तो अब ये देखिए पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है, अब ये देखिए और भी गाढ़ा हो गया है और प्रॉपरली जो कढ़ाई है उसको छोड़ रहा है, ये पूरा इकट्ठा हो रहा है इस तरीके से। और अब हम कर देंगे गैस को बंद और अब इसे थाली में डाल देंगे। और अब हम क्या करेंगे कि ये ले लेंगे एक चम्मच, चम्मच की हेल्प से इसे हम इस तरीके से फैला लेंगे क्योंकि ये अभी काफ़ी गर्म है और जब ये ठंडा हो जाएगा फिर हम इसके पीस कट कर लेंगे। तो अब हम इसे थोड़ा सा रेस्ट होने के लिए रख देते हैं। तो ये देखिए ठंडा हो गया है और अब हम इसके पीस कट कर लेते हैं। तो साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग छोटे बड़े कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पे देखिए इस तरीके से थोड़े से रफली पीस कट कर लिए हैं और मैं आपके इनकी सॉफ्टनेस दिखाती हूँ कि कितनी सॉफ्ट बनी है ये बर्फ़ी और इसका टेस्ट सचमुच फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा होता है। आप घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हाँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये बर्फ़ी कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और नई इजी सी रेसिपी के साथ।